नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज 4 नवंबर 2023 है और आज भारत की सबसे टॉप मोस्ट बैंकिंग संस्थान State Bank of India, उसका आज रिजल्ट घोषित हुआ है Q2 financial year 2023-24 का, यानी कि जुलाई 2023 से लेकर के सितंबर 2023 तक का रिज़ल्ट आया है। और तो ये दोस्तों वाकई रिज़ल्ट इनकी उम्मीदों से अधिक आया है और इसको रिज़ल्ट को हम dhaansu कह सकते हैं। ये dhaansu रिज़ल्ट अब State Bank of India के शेयर्स को काफ़ी ऊंचाई तक ले जा सकता है। तो सबसे पहले नज़र डाल लेते हैं कि results कैसा रहा। तो आपके सामने results का समरी चार्ट लगा रखा है। यहाँ पर आप देखिएगा कि पिछले साल यानी कि फाइनेंशियल ईयर तेईस वाले के q2 में जो sbi ने इंटरेस्ट इनकम टोटल अर्न किया था वो उन्यासी हज़ार आठ सौ साठ करोड़ का, और उसमें इंटरेस्ट के एक्सपेंसेस गए थे चवालीस हज़ार छः सौ छिहत्तर और नेट इंटरेस्ट इनकम हुई थी पैंतीस हज़ार एक सौ तिरासी। और अभी के फाइनेंशियल ईयर चौबीस वाले q2 में अभी जो तीस सितंबर 2023 का q2 ख़त्म हुआ है, उसमें इंटरेस्ट इनकम एक लाख एक हज़ार तीन सौ उन्यासी करोड़ की इनकम दर्ज की गई है। इसी तरह से इंटरेस्ट एक्सपेंसेस इकसठ हज़ार आठ सौ उन्यासी और नेट इंटरेस्ट इनकम उनतालीस हज़ार पाँच सौ करोड़ का। तो दोस्तों, जो इसमें आप थोड़ा कंफ्यूज हो रहे होंगे कि इंटरेस्ट इनकम और नेट इंटरेस्ट इनकम में क्या फ़र्क है। तो दोस्तों, जो इंटरेस्ट इनकम दिखाई जाती है बैंकों में, वो जो लोन वितरित करते हैं उस पर जो इंटरेस्ट आता है वो होता है। लेकिन जो दोस्तों वो लोन वितरित करते हैं तो उसके बदले में या पब्लिक से या दूसरे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से या आरबीआई से जो bank लोन लेते हैं उस पर जो इंटरेस्ट bank अदा करती है तो उसको घटाने के बाद जो इनकम बचती है उससे नेट इंटरेस्ट इनकम कहा जाता है। यदि साधारण शब्दों शब्दों में आपको समझाया जाए तो जैसे मान लीजिए कि आपने एक हज़ार रुपये किसी को आगे पैसे दिए कि आप इसको लोन पर चढ़ा दीजिए, और उसके बदले में हमको पूरे साल में सौ रुपये दे देना। तो जो जिसको आपने पैसे दिए आगे लोन देने के लिए, उसने उस एक हज़ार रुपये में से पंद्रह सौ रुपये कमा लिए और आपको दिए सौ। तो दूसरे को इनकम जो टोटल इंटरेस्ट की हुई वो हुई चार सौ रुपये। इस तरह से दोस्तों ये bank भी टोटल इंटरेस्ट इनकम में से जो डिपॉजिट्स हैं या अन्य इनके खर्चे होते हैं लोन से संबंधित, डिपॉजिट से संबंधित, कहीं से लोन लिया हुआ है उस पर जो इंटरेस्ट जाता है इनका, वो घटाने के बाद दोस्तों नेट इंटरेस्ट इनकम निकलती है। और ये दोस्तों sbi की नेट इंटरेस्ट इनकम बैठी है उनतालीस हज़ार पाँच सौ इसी क्वार्टर में, फाइनेंशियल ईयर चौबीस वाले q2 में। तो दोस्तों ये नेट इंटरेस्ट इनकम में शानदार बढ़ोतरी हुई है बारह दशमलव तीन परसेंट की, और ये बढ़ोतरी होने से sbi का नेट प्रॉफिट भी चौदह हज़ार तीन सौ तीस करोड़ तक पहुंच चुका है, जबकि उसके पिछले वाले क्वार्टर में तेर मतलब पिछले साल के क्वार्टर में तेरह हज़ार दो सौ पैंसठ करोड़ का था। इस तरह से नेट प्रॉफिट में शानदार आठ परसेंट का जंप, इतनी बड़ी bank का इतना net profit होना बहुत बड़ी बात है। अच्छी परफॉर्मेंस चल रही है sbi के फाइनेंशियल रिपोर्ट्स में। इसी तरह से यदि एक जो चीज़ results में देखने लायक होती है वो होती है एन पी ए, जिसको कि नॉन परफॉर्मेंस एसेट्स कहते हैं। हम एन पी ए की बात करेंगे, State Bank ने क्या घोषित किया हो। तो दोस्तों एन पी ए किसी भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के लिए बहुत ही मायने रखता है। एन पी ए से ही उस बैंकिंग या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की परफॉर्मेंस का पता चलता है कि उसकी क्या स्थिति चल रही है। तो दोस्तों sbi ने ग्रास नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स को इस समय दो दशमलव पचपन परसेंट पर ला दिया है, जो कि पिछले साल के क्वार्टर से साढ़े तीन परसेंट कम है। इसी तरह से यदि नेट एन पी ए की बात की जाए तो ये इस समय जीरो दशमलव चौंसठ परसेंट पर आ चुका है। तो दोस्तों इस तरह से एन पी ए काफ़ी डाउन हो चुका है और ये बैंकिंग और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के लिए बहुत अच्छी बात होती है। और इसके अलावा इस results के और कुछ हाईलाइट्स जान लेते हैं दोस्तों। तो इस क्रेडिट ग्रोथ बारह दशमलव उनतालीस percent year on year basis और डोमेस्टिक एडवांसेस ग्रोइंग का जो रेशियो आया है परसेंटेज में वो तेरह दशमलव इक्कीस percent year on year basis पर। इसी तरह से फॉरेन ऑफिसों के एडवांसेस भी बढ़ चुके हैं आठ दशमलव ग्यारह percent year on year basis पर। डोमेस्टिक एडवांसेस भी काफ़ी अच्छे चल रहे हैं और इसमें बढ़ोतरी हुई है बाईस दशमलव पचहत्तर percent year on year basis पर। और पर्सनल एडवांसेस रिटेल की बात की जाए तो इसमें शानदार साढ़े पंद्रह परसेंट की बढ़ोतरी हुई है ईयर ऑन ईयर बेसिस पर। और दोस्तों फॉरेन ऑफिस एडवांसेस जो क्रॉस हो चुके हैं अमाउंट्स में वो पाँच लाख करोड़ से ऊपर। और इसी तरह से एग्रीकल्चर और कारपोरेट लोन्स में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर शानदार साढ़े चौदह परसेंट और साढ़े छः परसेंट क्रमशः शानदार बढ़ोतरी दर्ज की गई है। और sbi ने अपना टोटल bank डिपॉजिट्स ग्यारह दशमलव इक्यानवे परसेंट बढ़ा लिया है ईयर ऑन ईयर बेसिस पर। और सासा भी इनका जो डिपॉजिट बढ़ा हुआ है वो चार दशमलव इक्यानवे percent year on year basis पर। इस तरह से सासा का रेशियो इनका इकतालीस दशमलव अट्ठासी परसेंट निकल करके आया है, जो कि बहुत ही शानदार है। तो दोस्तों ये अभी हमने sbi के results के बारे में जान लिया। काफ़ी dhaansu results हैं, काफ़ी अच्छे results हैं। जो मुख्य एनालिस्ट हैं उनके नज़र से ये काफ़ी अच्छा results आया। उन्हें भी इतनी उम्मीद नहीं थी कि इतना अच्छा results आएगा। आप थोड़ा थोड़ा दोस्तों sbi के प्राइस चार्ट पर नज़र डाल लेते हैं कि इसमें अभी क्या स्थिति रही है और आगे क्या स्थिति हो सकती है। दोस्तों यदि पिछले एक साल का ही हम चार्ट देख लें तो आप देखेंगे कि बिल्कुल इसमें एक सीमित रेंज में ट्रेडिंग चल रही है। 525 एवरेज से लेकर के 625 के एवरेज में इसकी ट्रेडिंग चल रही है। मात्र 20 परसेंट की उठापटक। बहुत ही इसको सीमित दायरा कहा जाता है। इस सीमित दायरे का मतलब है कि किसी भी कंपनी का शेयर सीमित दायरे में चलता है तो उसमें एक गहराई होती है, कंपनी की स्टेबिलिटी मानी जाती है। बाज़ार कहीं भी चला जाए यदि उसका शेयर स्थिर रहता है तो उसकी फाइनेंशियल पोजीशन और उसकी ग्रोथ स्टेबल मानी जाती है। और आप जब State Bank का शेयर काफ़ी धीरे धीरे बढ़ने की उम्मीद पर आपको दिखाई देगा, क्योंकि आज जो अभी पिछले दिन की क्लोजिंग के हिसाब से आज भी उसका वही रेट है पाँच सौ अठहत्तर रुपये पंद्रह पैसे एन एस सी पर। तो इस तरह से अभी भी ये बिल्कुल अपने जो रेंज लेवल पर था वो बिल्कुल मिडिल पर है इस समय।
अब दोस्तों इसमें जो चाल बनेगी वो चाल तो बनेगी क्योंकि काफ़ी स्ट्रांग रिजल्ट है, स्ट्रांग bank है, भारत का सबसे नंबर वन bank है पब्लिक सेक्टर्स में। तो दोस्तों इसमें आप स्टेबिलिटी के हिसाब से भी investment कर सकते हैं कि आपको यदि बहुत ज़्यादा प्रॉफिट भी नहीं होगा और बाज़ार गिरती है तो दोस्तों आपको लॉस बहुत ही मिनिमल होगा। तो इसमें investment करने के लिए आपको लॉन्ग टर्म प्रॉस्पेक्टिव लेकर के चलना पड़ेगा। अभी आपको इसमें एक दो साल का वेट करना पड़ेगा, तब जा कर के जो इसकी आज फाइनेंशियल पोजीशन स्ट्रांग आई है उसका रिजल्ट आपको एक दो साल बाद इसके प्राइसेस पर मिलेगा। फ़िलहाल अभी इसमें गिरावट पर ही माल उठाने में ज़्यादा समझदारी रहेगी क्योंकि अभी इसमें बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी के चांस नहीं है, लेकिन बहुत ज़्यादा गिरने की भी चांस नहीं है। तो आप सीमित दायरे के लिए आप इसमें investment कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म में ज़रूर इसमें 10 से 20 परसेंट की उछाल आ सकती है, जो आप इसमें शॉर्ट टर्म के लिए प्ले ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म के investment के लिए थोड़ा आप वेट कर सकते हैं। जब भी इसमें करेक्शन आए, बाज़ार में करेक्शन आए, उसके बाद माल उठाइएगा। तो दोस्तों ये था State Bank का dhaansu results और उसके शेयर्स के संभावित चाल पर। तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि ये video आपको कैसा लगा, कहाँ तक आपकी जानकारी बढ़ी। और दोस्तों हमारे video को भी लाइक कर दें, शेयर भी कर दें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।